रेगुलेटर लगे हुए हैं वोल्टेज को बूस्ट करने वाले। और ये देख सकते हैं आज हम वोल्टेज स्टेप डाउनर मॉड्यूल जो कि LM2596 है, देख सकते हैं आप लोग, इससे हम लोग मोबाइल चार्जर बनाने वाले हैं जो कि बहुत ही फास्ट चार्जिंग होगा। इधर से हम लोग इनपुट में बारह वोल्ट देंगे और इधर फाइव वोल्ट निकालेंगे तो थ्री एम्पियर लमसम ये आउटपुट में दे देगा। तो चलिए आज इससे ये फास्ट चार्जर बनाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले इसको बाहर निकालते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है LM2596 जो कि मॉड्यूल है, D C to D C buck converter है, स्टेप डाउन, और इससे हम लोग आज मोबाइल चार्जर बनाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें यूएसबी पोर्ट को कनेक्ट कर देंगे, जो कि मैंने एक पावर बैंक मॉड्यूल से निकाल लिया है। और इसमें कनेक्ट कर देने के बाद इसमें केवल बारह वोल्ट देना होगा, उसके बाद फास्ट चार्जर बन जाएगा। तो आज मैं फास्ट चार्जर बना कर दिखाऊंगा आप लोगों को, आप भी बना सकते हैं इसे थ्री एम्पियर वाला फास्ट चार्जर। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसमें मैंने दोनों अच्छे से वायर ऐड कर दिया, इनपुट और आउटपुट में आप लोग देख सकते हैं। तो अब केवल बारह वोल्ट देना है। देख सकते हैं यहाँ पे बारह वोल्ट आ रहा है वोल्टेज। तो चलिए अब ऐड करते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये इसमें एक एलईडी ग्लो हो रही है, जो कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक एलईडी ग्लो हो रही है, मतलब इसमें करंट आ चुका है। अब कितना करंट आया इसको देखते हैं। मल्टी यहाँ पे ग्यारह साढ़े ग्यारह वोल्ट आउटपुट में आ रहा है। तो चलिए अब इसको कम कर लेते हैं पाँच पॉइंट टू वोल्ट तक। हमें इसमें वोल्टेज को कम करने के लिए इस रेगुलेटर को एंटी क्लॉकवाइज घुमाना होगा, जिससे हमारा वोल्टेज कम हो जाएगा। जिससे वीडियो में मैं घुमा रहा हूँ और यहाँ पे मैं वोल्टेज को कम कर रहा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे मैंने पाँच पॉइंट टू वोल्ट पे सेट कर लिया है इसको। आप भी इतने ही वोल्ट पे सेट कीजिएगा। और उसके बाद यहाँ पे यूएसबी पोर्ट ऐड कर देख सकते हैं यहाँ पे ऐड हो चुका है। और इसमें अब केवल केबल के पोर्ट को खोसना है, उसके बाद चार्जिंग स्टार्ट हो जाएगा मोबाइल। में इस मोबाइल के केबल को प्लग इन करते हैं। देख सकते हैं ये केबल में कोई भी कट पिट नहीं है फ्रेंड्स, जो कि आप लोग देख सकते हैं। ये कोई फेक वीडियो नहीं बन रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए अब इसमें मैं ये प्लग इन कर रहा हूँ। देख सकते हैं फ्रेंड्स लाइव यहाँ पे है, छियालीस परसेंट मोबाइल चार्ज है। और ये देख सकते हैं यहाँ से पूरा ये बैटरी चार्ज होने लगा है अब इस मोबाइल का। देख सकते हैं अभी के अभी फोर्टी सेवन परसेंट हो गया है, मतलब एक्चुअली ये फास्ट चार्जिंग कर रहा है फ्रेंड्स। तो इसी बात पे आप लोग वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।